हेलो फ्रेंड्स, तो आइए इस वीडियो में जो हम लोग भारत स्किल का यहाँ पर fitter ट्रेड का ऑब्जेक्टिव हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो है हम लोग 26 नंबर से आगे का क्वेश्चन को अभी हम लोग देखेंगे। देखिए 26 नंबर का क्वेश्चन जो है स्क्रीन पे है आपका, और ये क्वेश्चन क्या कर रहा है इसको देखते हैं। सबसे पहले which decide the point angle of drill, drill के बिंदु कोण को कौन तय करता है? तो ऑप्शन नंबर ए देखिए, ड्रिल मटेरियल, ड्रिल जिस मटेरियल से बना है क्या ये डिपेंड करता है उसका पॉइंट एंगल पर? इसके पॉइंट एंगल पर उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है। दूसरा ये जॉब मटेरियल, जॉब मटेरियल इस पे डिपेंड करता है। कारण समझिए, आप किस मटेरियल का जॉब पे आप ड्रिलिंग कर रहे हो ये डिपेंड करता है ड्रिल का पॉइंट एंगल किस पे डिपेंड करता है, तो जॉब का मटेरियल पे। कारण समझिए, यहाँ पर बात क्या होती है कि यदि आप मान लेते हैं वुड पे आप ड्रिलिंग कर रहे हो या प्लास्टिक पे ड्रिलिंग कर रहे हो या आप जो है स्टील पे ड्रिलिंग कर रहे हो, तो यहाँ पर जॉब का जो मटेरियल होगा ये डिपेंड करेगा यहाँ पर किस पर, तो ये ड्रिल का जो पॉइंट एंगल है जॉब के मटेरियल पे डिपेंड करता है, यानी किस जॉब, किस मटेरियल के जॉब पे आप ड्रिलिंग कर रहे हो उस हिसाब से मेरा जो है ड्रिल का पॉइंट एंगल होना चाहिए। तो ये डिपेंड किस पे करता है, तो जॉब के मटेरियल पे, याद रखिएगा किस पे डिपेंड करता है, जॉब मटेरियल पे। तो जॉब मटेरियल के अनुसार क्या होती है, मेरा ड्रिल, ड्रिल का जो पॉइंट एंगल है उसको तैयार किया जाता है। यानी राइट राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी नंबर। आगे चलिए 27 नंबर का क्वेश्चन देखिए, ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, इसको एक फार्मूला बताएंगे यहाँ पर, याद रखिएगा। What is the drill size for reaming a 10 mm hole if under size is 0.2 mm and over size is 0.05 mm। तो यहाँ पर देखिए 10 mm के छेद की रीमिंग करने के लिए ड्रिल का आकार क्या होगा अगर अंडर साइज 0.2 mm और ओवर साइज जो है 0.05 mm। यहाँ हम एक फार्मूला लिखेंगे और इस फार्मूला से ही आपका इस तरह का क्वेश्चन जो है मैक्सिमम बन जाएगा। तो reamer drill size, reamer drill size, drill size is equal to होता है reamed size, reamed size minus under size, under size plus over size, over size. इस फार्मूला को याद कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन आपका बन जाएगा। इस तरह का मैक्सिमम जो है कहीं कहीं आपका देखने को मिलता है कि रीमर ड्रिल साइज निकालने के लिए। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम इसका वैल्यू को पुट करते हैं। रीम्ड साइज जो है आपका कितना है, ten M M minus under size zero point zero two, sorry zero point two M दिया हुआ है, plus over size zero point zero five M M. अब यहाँ पर जो है टेन माइनस क्या हो जाएगा, zero point two five तो इसमें माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, नाइन पॉइंट जो है सेवन फाइव एम एम। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, nine point seven five M M, यानी बी नंबर इसका राइट हो जाएगा। चलिए अब आगे देखते हैं इसको। यहाँ पर यही फार्मूला आप याद रखिएगा, यानी reamer drill size, ream size minus under size plus क्या है ओवर साइज। इससे आपका मैक्सिमम क्वेश्चन जो है इस तरह का बन जाएगा। आइए 28 नंबर का यहाँ एक क्वेश्चन आ रहा है, देखिए इसको। ये आपका पहले यहाँ पर एक ड्राइंग दिखाया जा रहा है, इस ड्राइंग को समझिए। यहाँ पर क्या कह रहा है इस ये जो ड्राइंग आपका दिखाया गया है, इस ड्राइंग का आपको नाम बताना है। और ये जो ड्राइंग जो देख रहे हो यहाँ पर समझिए, ये मैक्सिमम में आपका ऑप्शन देखिए, stone dresser, diamond dresser, star wheel dresser और ऑप्शन नंबर डी में क्या है, एब्रेसिव स्टिक ड्रेसर। तो ये ड्रेसर समझिए होता क्या है। ड्रेसर का जो उपयोग है यहाँ पर जब हम लोग टेक्निकल में वर्क करते हैं तो ड्रेसर का उपयोग हम लोग ग्राइंडर व्हील को जब वो ग्लेजिंग हो जाता है या उसमें लोडिंग की दोष आ जाती है तो उसको ठीक करने के लिए हम लोग ड्रेसर का उपयोग किया जाता है, ताकि वो जब उसमें ग्लेजिंग या लोडिंग की दोष आती है ना तो वो क्या है, उसका ऊपरी सतह जो है वो ग्लेजिंग होने के कारण वो चिकना हो जाता है, जिसके कारण से मटेरियल काटना बंद कर देता है। तो इस दोष को ठीक करने के लिए उस पर हम लोग क्या करते हैं, ड्रेसिंग करते हैं। तो यहाँ पर एक ड्रेसर का एक फोटो दिया हुआ है, इस ड्रेसर के फोटो को आपको पहचान करना है और इस ड्रेसर को फोटो को पहचान करने का हम एक सटीक आपको तरीका बता दे रहे हैं। इसको क्या कहते हैं, आप खाली इसको नाम बताओगे, ये क्या है, तो ये स्टार है। स्टार को हम लोग इस तरह से इंडिकेट करते हैं या इस तरह से सिंबल देते हैं। तो यहाँ देखिए इस, इस ड्रेसर में इस तरह का आपको देखने को मिलेगा, ये देख रहे हो, ये सेम टू सेम आपका किस तरह का है, तो स्टार की तरह है। तो ये कौन सा ड्रेसर है भाई, तो ये स्टार व्हील ड्रेसर है। कौन सा है, स्टार व्हील ड्रेसर, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, 29 नंबर देखिए, ये क्वेश्चन आपका दिख रहा है, which indicate the strength of bond is grinding wheel। देखिए कौन ग्राइंडिंग व्हील में बॉन्ड की ताकत को इंगित करता है, बॉन्ड की जो ताकत है उसको कौन इंगित करता है। और ये यदि बॉन्ड की ताकत को जो इंगित करता है, ये हम बता दें कि ये आपका ग्रेड इंगित करता है। कौन करता है, ग्रेड करता है। समझिए यहाँ पर ग्रेड होता क्या है। ग्राइंडर व्हील में ये आपका तीन टाइप में आपको ग्रेड देखने को मिलता है। एक सॉफ्ट होता है, मीडियम और हार्ड। कौन कौन सा होता है भाई, सॉफ्ट, मीडियम एंड एक हार्ड होता है। ये तीन ग्रेड में यहाँ पर देखने को मिलते हैं। सॉफ्ट ग्रेड जो होता है ये ए से लेकर आपका एफ तक जो है ये आपका सॉफ्ट ग्रेड का आपका होता है। दूसरा मीडियम जो देख रहे हो ये जी से लेके भी तक होता है, जी से लेके कहाँ तक, भी तक आपको देखने को मिलेगा। और हार्ड जो ग्रेड देख रहे हो ये W X Y and Z जो होती है ये हार्ड ग्रेड का आपका ग्राइंडर व्हील होता है। तो इस तरह का यहाँ पर ग्रेड जो है ये क्या इंगित करता है, बॉन्ड की ताकत को इंगित करता है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर देख लीजिए स्ट्रक्चर, इसमें दो टाइप का स्ट्रक्चर मिलेगा, एक आपका डेंस स्ट्रक्चर होगा और एक आपका ओपन होगा। और ये जो है ये आपका जीरो से आपका फोर्टीन तक ये आपका नंबरिंग में रहता है, यानी जीरो से सेवन तक इसमें आपका डेंस स्ट्रक्चर होता है और एट से जो है फोर्टीन तक ये क्या होती है, ये ओपन स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा। फिर आपका ये यहाँ पर ग्रेन साइज, इसमें ग्रेन साइज से भी इसको डिनोट किया जाता है, यानी ग्रेन साइज भी इसमें आपको देखने को मिलता है। ग्राइंडर व्हील का जब भी हम लोग मार्किंग करते हैं ना तो वहां पर ये सारे चीजों आपको देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पर जो है बॉन्ड की ताकत को अगर पूछेगा तो ये कौन इंडिकेट कर रहा है, तो ये आपका ग्रेड इंडिकेट कर रहा है। अब ग्रेन साइज देखिए, ग्रेन साइज इसमें इस तरह से पाए जाते हैं, कोर्स ग्रेन साइज, कोर्स, फिर आपका मीडियम मिलेगा इसमें, कोर्स के बाद मीडियम, फाइन, फाइन के बाद वेरी फाइन आता है, इस तरह से आपका वेरी फाइन, इस तरह से आपका ग्रेन साइज देखने को मिलेगा। कोर्स में जो है ये टेन से आपका ट्वेंटी फोर तक आपका ग्रेन साइज इसमें देखने को मिलता है। फिर आपका मीडियम जो देख रहे हो ये थर्टी से सिक्सटी तक आपको देखने को मिलेगा। और फाइन में जो है वन, सॉरी, एट्टी से वन एटी, अस्सी से एक सौ अस्सी, और ये जो है दो सौ बीस से लेकर छह सौ तक इसमें देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर क्या है, तो ये आपका ग्रेड है, यानी बी नंबर याद रखिएगा। इसमें बॉन्ड की ताकत को कौन इंडिकेट करता है, तो बी, ग्रेड। थर्टी नंबर का क्वेश्चन देखिए, Which is the name of the defect if the surface of the grinder wheel develop smooth and shining appearance। समझिए बात क्या है, उस दोष का क्या नाम है अगर ग्राइंडिंग व्हील की सतह चिकनी और चमकदार हो जाती है। तो अभी थोड़ा देर पहले आपको बताए थे कि ग्राइंडर व्हील का जो सरफेस है वो यदि चिकना हो जाए तो उस दोष का नाम क्या है, तो उस दोष को ग्लेजिंग कहते हैं। क्या कहते हैं, ग्लेजिंग। ऐसे भी आप लोग देखते हो कि किस, कोई कोई लड़का जो है कभी कल मान लेते हैं किसी को देखते हो तो अरे आज तुम्हारा चेहरा बड़ी ग्लेजिंग कर रहा है, तो चेहरा ग्लेजिंग करने का मतलब आप लोग क्या समझते हो, यानी उसका चेहरा चमक रहा है। तो वही चीज यहाँ भी आप पकड़ लीजिएगा कि ग्लेजिंग की जहां बात होगी तो वो क्या है, वो शाइनिंग कर रहा है या वो चमक रहा है। तो चमक रहा है तो यहाँ पर चमकना का मतलब होता है ग्राइंडर व्हील में वो दोष आ गया। लेकिन वहां पर अगर देखने को मिले मिलता है तो वो बड़ी हैंडसम दिख रहा है, समझ में आ रहा है? तो इस तरह की बात होती है। और यहाँ पर चमकने का मतलब क्या है, ग्राइंडर व्हील में इसमें दोष आ गया, डिफॉल्ट आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर मेरा क्या हो जाएगा, ग्लेजिंग जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। यानी चिकनी दिखने का मतलब क्या है, ग्लेजिंग कर रहा है, चिकना का मतलब ही यहाँ पर क्या होता है, ग्लेजिंग। आगे बढ़िए, देखिए 31 नंबर का question, why agriculture equipment is made of of wrought iron. क्यों कृषि उपकरण जो है रोट आयरन से बनते हैं? तो बात समझिए, कृषि उपकरण जो है मैक्सिमम जो है इसका वर्क हम लोगों को कहाँ होता है, खेती में, यानी कृषि वर्क में। और वहाँ पर जो है मैक्सिमम जो है कृषि में क्या होती है, वो जो आयरन जो होगा वो पानी से हमेशा क्या रहता है, वो टच में रहता है। और पानी से अगर आयरन को अगर टच में रखोगे तो उसमें प्रॉब्लम क्या होगा भाई, तो उसमें हमेशा जो है जंग लगने का क्या होती है, प्रॉब्लम बना रहता है। तो ये इससे दूर होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए रोड आयरन से इसलिए बनाया जाता है क्योंकि ये क्रोजन रेजिस्टेंस होता है। क्या होता है, क्रोजन रेजिस्टेंस, याद रखिएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, क्रोजन रेजिस्टेंस, यानी जंग प्रतिरोध क्षमता जो है रोड आयरन में देखने को मिलता है, इस वजह से इसको रोड आयरन से तैयार किया जाता है। देखिए what is the name of the part mark X in blast furnace. यहाँ पर एक ब्लास्ट फर्नेस का ये एक फोटो है, इसको देखते हैं हम लोग। हाँ, ये फोटो देखिए, सबसे पहले ये फोटो दिख रहा है, आइए यहाँ पर ये जो है ये फोटो जो देख रहे हो आप लोग, ये ब्लास्ट फर्नेस का है। और इस फर्नेस से जो है हम लोग जो तैयार करते हैं वो है पिग आयरन। कौन सा आयरन तैयार करते हैं भाई, पिग आयरन। ब्लास्ट फर्नेस से पूछता है कि कौन सा आयरन तैयार किया जाता है, तो कौन सा आयरन हम लोग तैयार करते हैं, पिग आयरन। यहाँ पर एक्स जो आपको दिखा रहा है, यहाँ पर इस भाग का नाम आपको पूछ रहा है, ये देख रहे हो। और इस भाग का नाम जो है ये है आपका टुअर्स है। क्या है, टुअर्स, याद रखिएगा। क्या नाम है इसका, टुअर्स। इसका वर्क क्या होता है समझिए, यहाँ से हॉट एयर सप्लाई किया जाता है, गर्म हवा का जो झोंका होता है हॉट एयर, इसकी सप्लाई किया जाता है कहाँ से, तो टुवर्स से, ठीक है। तो टुवर्स से क्या चीज का सप्लाई किया जाता है पूछता है, तो हॉट एयर्स का। यहाँ पर देखिए ये जो देख रहे हो ना, यहाँ पर ये है आपका मोल्टन स्लेग। क्या है ये, मोल्टन स्लेग, मोल्टन स्लेग।
इसकी अगर हम बात करेंगे डायमीटर की, ये जो डायमीटर इसका होता है ये आपका सिक्स एम सिक्स मीटर से आपका टेन मीटर तक इसकी डायमीटर देखने को मिलता है। इस, इसका जो ये बना जो होता है ये, ठीक है, ये फर्नेस। दूसरा, इसकी अगर हम यहाँ पर देखेंगे इसकी हाइट जो है यहाँ से यहाँ तक की हाइट, तो ये पंद्रह मीटर होती है। कितनी होती है? पंद्रह मीटर इसकी हाइट होती है। और इसकी पूरा हाइट अगर हम देखना चाहेंगे यहाँ से यहाँ तक, तो ये आपका थर्टी मीटर आपका देखने को मिलेगा। कितना तक ये हाइट में देखने को मिलता है, कितना? थर्टी, तीस मीटर इसकी हाइट होती है। दूसरा चीज, ये यहाँ से जो आपका एरो ऊपर दिखाया गया है, ये एग्जॉस्ट, एग्जॉस्ट गैस है। क्या है? एग्जॉस्ट, एग्जॉस्ट गैस यहाँ से निकल जाता है। ये देख रहे हो, ये थ्रोट इसको कहा जाता है। थ्रोट मतलब क्या होता है? गला, ठीक है। तो इस तरह का इसका और बहुत सारे यहाँ पर पार्ट्स है। और इसका जो ये टेपर जो देख रहे हो ना यहाँ पर, ये आपका तीन से आपका पांच डिग्री होता है। तीन से पांच डिग्री यहाँ पर आपका टेपर इसमें देखने को मिलता है। तो इस तरह से इसका बहुत सारे पार्ट्स हैं। यहाँ पर हम लोग को पूछा था क्या कि ये, ये कौन सा पार्ट्स है, तो ये कौन सा पार्ट्स है, तो टू याद रखिएगा। चलिए अब आगे देखते हैं हम लोग। थर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, ये क्या है इसमें, What is the range of carbon content in cast iron alloy? Cast iron में कार्बन कंटेंट का रेंज आपको पूछ रहा है, तो इसमें जो कार्बन कंटेंट होता है टू से फोर होता है। कितना? टू, टू से फोर, टू टू फोर याद रखिएगा, टू टू जब फोर होता है, ये आपका किसमें? कास्ट, कास्ट आयरन में, ठीक है। तो कास्ट आयरन एलॉय में कितना होता है? टू से फोर तक। नेक्स्ट आइए, देखिए और एक यहाँ फोटो से आपका क्वेश्चन दिख रहा है। हाँ, ये भी आपको फोटो इंडिकेट करके आपको पूछ रहा है कि ये कौन सा पार्ट्स है, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा। What is the name of the part mark as X vernier micrometer? तो इस वर्नियर माइक्रोमीटर में यहाँ आपको इंडिकेट कर रहा है, इसको ध्यान दीजिए ये कौन सा पार्ट्स है। और इसको जो है हम लोग थिम्बल से यानी आपका थंब से क्या करते हैं, इसको मूवमेंट करते हैं, तो इससे आपको पता चल जाना चाहिए ये कौन सा पार्ट्स है, ये आपका थिम्बल है। जबकि ये जो पार्ट्स देख रहे हो ये वाला पार्ट्स, इसको बेरल कहा जाता है। यहाँ देखो ऑप्शन नंबर बी, और हमको पूछा है कौन सा, ये वाला पार्ट्स, तो ये कौन सा है, थिम्बल, यानी इसका राइट आंसर जो हो जाएगा मेरा क्या हो जाएगा, थिम्बल हो जाएगा। यहाँ पर आगे देखते हैं, यहाँ पर आइए थर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन, ये देखिए टूटे हुए स्टड को हटाने की विधि क्या है? यहाँ पर टूटा हुआ एक स्टड है और इसको हटाने का जो तरीका है ये पूछ रहा है। अब ये जो आप देख रहे हो यहाँ पर एक पंच का यूज किया जा रहा है, ये कौन सा पंच है भाई? ये जो पंच है ये प्रीक पंच है। कौन सा है? Prick punch, prick punch method, prick punch method. कैसे हम लोग स्टड को हटा रहे हैं? तो प्रिक पंच मेथड से। ये पंच देख रहे हो, इसी पंच से आप लोग पकड़ लीजिएगा, कहीं भी आपका पंच लिखा हुआ है क्या? नहीं है, तो इसी यहाँ पर है, लेकिन यहाँ पर जो है ये प्रिक पंच है। कौन सा पंच है? तो प्रिक पंच याद रखिएगा, यानी प्रिक पंच मेथड के द्वारा हम लोग क्या कर रहे हैं, इस स्टड को हम लोग निकाल रहे हैं। आगे देखिए thirty six, what is the operation of bevel the end of a drill hole. देखिए एक ड्रिल किए गए छेद के अंत में, अंत को बेवलिंग, बेवलिंग का कार्य क्या है? तो ड्रिल जब हम लोग कर लिए और उसका एंड पॉइंट पे हम लोग उसको क्या करते हैं, बेवल कर देते हैं, इस तरह से करते हैं, इस तरह से मान लेते हैं यहाँ पर हम लोग ड्रिल किए हैं और ड्रिल करने के बाद इसका अंत को इस तरह से हम लोग यदि बेवल कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है यहाँ पर पूछ रहा है। तो अंत को बेवल करने का क्या रीजन है भाई? तो अंत का देखिए, इसलिए बेवल करने को क्या, क्या कार्य कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है काउंटर सिंकिंग कहा जाता है। क्या कहते हैं? काउंटर सिंकिंग। और बोरिंग किसको कहते हैं? तो बोरिंग देखिए इस तरह से होगा, इस तरह से यहाँ पर इस तरह से देखने को मिलेगा, यानी यहाँ से यहाँ तक ये आपका सीधा सीधा रहेगा तो इसको कहा जाता है बोरिंग। लेकिन इस तरह का डिजाइन आपको आ गया तो ये इसको क्या कहते हैं? काउंटर सिंकिंग कहा जाता है। यानी इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर। आगे देखिए, what is the effect if clearance angle is incorrect. यदि क्लियरेंस एंगल जो है इनकरेक्ट रहेगा तो क्या डिफेक्ट हो सकता है? तो अभी हम आप लोग को इससे पहले आप लोग को बता चुके हैं कि क्लियरेंस एंगल में जब भी कभी जो है दिक्कत हो तो वहां पर हीट का प्रॉब्लम बना रहता है। क्या चीज का? हीट का प्रॉब्लम बना रहता है। तो यहाँ देखिए क्या हो जाएगा, ओवर हीट ड्रिल, ड्रिल क्या हो जाएगा, ओवर हीट होना शुरू हो जाएगा। जहां क्लियरेंस एंगल जो है सही नहीं रहता तो उसमें क्या होता है, उसमें घिसता है, घिसने से क्या होता है वहां पर हीट होने का चांस इसमें बना रहता है। इसलिए जहां भी क्लियरेंस एंगल का डिफेक्ट आपका देखा जाए तो वहां पर क्या हीट का चांस वहां पर बना रहता है। इसलिए यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, हीट, ओवर हीट ड्रिल। फिर से फोटो वाला क्वेश्चन आया है, देख लीजिए यहाँ पर। अच्छा ये क्वेश्चन है, हाँ। यहाँ देखिए, इसमें देखिए, इसमें भी आपको क्या पूछ रहा है, ये कौन सा जो है एंगल है ये। तो यहाँ देखिए एक ये एक्सिस दिखाया गया है और इसके साथ एक यहाँ पर एंगल दिखाया गया है और इसके बीच का जो एंगल है ये पूछ रहा है। और ये जो एंगल आपको जो यहाँ पर इंडिकेट कर रहा है इसको कहा जाता है नेगेटिव रेक एंगल। क्या कहते हैं इसको? Negative rake angle. Positive rake angle कैसे देखने को मिलेगा? तो देखिए पॉजिटिव रेक एंगल जो है ना, मान इधर से इस तरह का यदि ज्यादा ऐसे बना रहेगा इस तरह का, ठीक है, तो इस तरह का बना रहेगा तो वहाँ पर पॉजिटिव एंगल देखने को मिलता है। ये कौन सा एंगल है? तो नेगेटिव रेक एंगल है ये। चलिए थर्टी नाइन, देखिए थर्टी नाइन नंबर क्या कह रहा है, which reamer is use for reaming internal metric most taper hole. आंतरिक मैट्रिक मोस्ट टेपर होल की रीमिंग करने के लिए किस रीमर का उपयोग किया जाता है? इसको याद कीजिएगा कि आंतरिक जो है टेप मोस्ट टेपर में मोस्ट टेपर होल में हमको क्या करना है, रीमिंग करना है। तो वहाँ पर हम लोग जो है socket reamer with parallel shank का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं? तो सोकेट रीमर याद रखिएगा। कौन सा रीमर भाई? सोकेट रीमर के साथ पैरेलल सेंक का हम लोग उपयोग करते हैं यहाँ पर। यानी इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? डी नंबर हो जाएगा। यहाँ पर आइए, एक फिर से आपका रीमर का यहाँ पर फोटो दिख रहा है। हाँ ये देखिए, ये जो रीमर है इस फोटो का नाम आपको बताना है। तो ये देखिए कि आपको पता चल गया होगा ये कौन सा रीमर है। ये जो रीमर जो देख रहे हो ये आपका हैंड रीमर है। कौन सा रीमर है भाई? हैंड रीमर, याद रखिएगा। यानी राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर। इसको पहचान कीजिए। ये आप लोग ड्रिल, ड्रिल में देखे होंगे इस तरह का एक पार्ट्स आता है और इस पार्ट्स का नाम है आर्बर। क्या नाम है? आर्बर। यहाँ पर फोटो पहचान करने बोल रहा है, ये आपको सिंपल सा है। ये क्या चीज है? आर्बर है। चक नहीं है क्योंकि चक इस तरह का नहीं दिखता है। चक में आपका जो है ड्रिल बिट को फिट किया जाता है, तो ये चक है नहीं। फिर आपका ड्रिल बिट तो इस तरह का आता नहीं है। फिर आपका की, चक की, चक की इस तरह से नहीं होता है। तो यहाँ से ये कौन सा चीज है? तो ये आपका क्या है? आर्बर है। आगे आइए, Which reamer has a long taper lead? तो इस तरह का क्वेश्चन तो पहले भी एक हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि किस रीमर में लॉन्ग टेपर लीड होता है। तो लॉन्ग टेपर लीड जो है ये आपका किसमें देखने को मिलता है? तो हैंड रीमर में। किसमें देखने को मिलता है भाई? तो हैंड रीमर में जो है लॉन्ग टेपर लीड होता है। इसमें हैंड रीमर में, याद रखिएगा। नेक्स्ट है what is the type of defect on drill hole. Drill किए गए होल पर किस प्रकार का दोष है? यहाँ पर देखिए तो ड्रिल किए गए होल पर किस प्रकार का दोष है। अच्छा, ये आपका क्या बता रहा है, यानी जो सेंटर है इससे बाहर ये क्या कर रहा है, वर्क कर रहा है। तो इसमें इस ऐसा कंडीशन कभी भी आता है तो इसमें क्या होता है, तो ओवर साइज होल होने का इसमें चांस बना रहता है।